तो रिकॉर्ड महँगाई के बीच दुनिया भर के केंद्रीय बैंक्स ने लगातार रेट हाइक और डॉलर इंडेक्स में मजबूती से सोने में दबाव देखने को मिला है। घरेलू बाजार में गोल्ड ने पचास हजार का लेवल इस हफ्ते तोड़ा और ग्लोबल मार्केट्स में सोना 16 महीने के निचले लेवल पर पहुँच गया। सिर्फ साल के हाई से ही सोना करीब 15 परसेंट तो चांदी 27 परसेंट तक लुढ़क चुके हैं। इतनी बड़ी गिरावट क्या खरीदारी का मौका है या अभी और गिरावट बाकी है? साल का पहला क्वार्टर यहाँ पर अच्छा था क्योंकि सोने में हमने दो के हाइज बनते हुए देखे, लेकिन उसके बाद 1680 के लोज हमने इसी हफ्ते में आते हुए देखे हैं, यानी कि करीब करीब 500 डॉलर की गिरावट अपने हाई से सोना इस साल में दर्ज कर चुका है। लेकिन जितनी गिरावट हमने यहाँ पर डॉलर टर्म्स में आते हुए देखी है, उतनी गिरावट बाकी करेंसीज में नहीं है, क्योंकि बाकी करेंसीज में एक डेप्रिसिएशन देखने को मिला। तो चाहे वो रुपया हो, यूरो हो, जापानीज येन हो, इन सभी करेंसीज में सोने चांदी में जो गिरावट है वो डॉलर के मुकाबले यहाँ पर कम देखने को मिली। जैसे अगर आप चांदी को ही ले लीजिए, इस साल में अब तक डॉलर टर्म्स में हमने करीबन तेईस परसेंट की गिरावट देखी है, लेकिन इंडियन रुपीज में ये गिरावट बारह परसेंट की है, तो ऑलमोस्ट आधी गिरावट हमने यहाँ पर आते हुए देखी, तो एक कुशनिंग इफेक्ट यहाँ पर जरूर रहा।